दूसरी लिस्ट में नौ राज्यों और केंद्रिशासित प्रदेशों के 72 अमेद्वारों के नाम का एलान कर दिया गया है बीजेपी के ओर से एक सीट के लिए उमेद्वार के नाम का एलान बीजेपी के ओर से कर दिया गया है खास बात ये कि उत्तर मुंबई यानि उत्तर मुंबई सीट से गोपाल शिट्टी को टिकेट नहीं दिया गया है बल्कि उनकी जगे वर्तमान केंद्री मंत्री पियूश गोईल को चुनावी मैदान में उत्तरा गया है उधर उत्तर पूरु सीट से भी मनोज कोटेक का टिकेट कार दिया गया है और मिहर कोटेजा को चुनावी मैदान में उतारा गया है महराश्ट की बीर सीट बहुत एहम और प्रितम मुंडे का नाम हटा कर बेन पंकजा मुंडे को एक बार फिर से चुनावी मैदान में उतारा गया है ये एक बड़ा उलट फेर बीजेपी के इस दूसरे लिस्ट में लेकिन कई बड़े और एम नामों का एलान बीजेपी ने दूसरे लिस्ट में कर दिया है और बीजेपी ने दूसरी लिस्ट में कई दिगजों के नाम भी शामिल कियें और इसमें कई केंद्री मंत्री के नाम भी शामिल है केंद्री मंत्री नितिन गड़करी को महराश्टर के नाकपूर से उमेदवार बनाया गया है और पियुश गोयल को बीजेपी ने उत्तर मुंबई से टिकेट दिया है बीजेपी की दूसरी लिस्ट में कई बड़े चेहरों के नाम शामिल है केंद्री सूचना प्रसारण मंत्री अनुराक ठाकूर को हिमाचर प्रदेश के हमीरपूर से टिकेट दिया गया है तो वहीं हरियाना के पूर मुख्य मंत्री मनुअरलाल खटर को करनाल लोगसवा सीर से चुनावी मैदान में उतारा गया है केंद्री मंत्री पियुश गोयल मुंबई नौर्ट से चुनावी मैदान में उतरेंगे नितिन गलकरी को एक बार फिर नाकपूर से टिकेट दिया गया है केंद्री मंत्री प्रेलाज जोशी करनाटक के धारवार से चुनावी मैदान में होंगे करनाटक के फूरुसियम रसवराज बोमबई हावेरी से चुनाव लड़ेंगे तेजस्वी सूरिया बंगलोरु दक्षिन से फिर एक बार बीजेपी के उम्मीदवार अनिल बलूनी को उत्राखन के गड़वाज से लोगसवा चुनाव का टिकेट दिया गया है तो आशूक तमवर सिर्शा ग्रुगराम से रावंदरजीत सिंघ और फरीदाबाद से कृषिन पाल गुरजर को चुनावी मैदान में उता राए बीजेपी ने हरिदवार से त्रिवेन सिंघ रावत चुनावी मैदान में उत्रेंगे बीजेपी ने कई एहम चेहरों को इस दूसरी लिस्ट में चुनावी मैदान में उतारा है और बीजेपी ने दूसरी लिस्ट में कई धिगजों के नाम शामिल किये हैं और इन में कई केंद्री मंत्रियों के नाम भी शामिल हैं हम आपको बताते हैं किस तरह से बढ़े चेहरे अब बीजेपी की इस दूसरी लिस्ट में दिखाई दिया रहे हैं इसके अलावा कई और नाम हैं तेजसी सूरिया बेंग्डुरुदक्षन से एक बार फेर अनिल बलूनी को गड़वाल से टिकेट दिया गया है अशुक तमर सिर्शा से राविंदरजेत सिंग गुरुगराम हरियाना से कृषनपाल गुर्जर फरिदाबाद से और त्रिवेन स इसे नाम है जिनने टिकेट दिया बीजेपी ने बड़े नामों को इस दूसरी लिस्ट में शामिल किया अब तक की सबसे बड़ी खबार अब तक के 242 सीटों के सर्वे में 174 सीटें एंडिये को मिसी दिखाई दे रही है जो अनुमान है इंडी गड़ बंदन को सिर्फ 61 सीटें मिलने का अनुमान है नो राज्यों का उपीनियन पोल आ चुका है जिनने यूपी, बिहार, मध्यप्रदेश, तमिलनाड, निमाचिर्प्रदेश, हरियाना, पंजाब, दिल्ली और केरल राज्य शामिल 242 सीटों के सर्वे में 114 सीटें एंडीय के खाते में जाती दिखाई दे रही है अनुमान के मताबिक मतलब साफ है 243 में से 242 सीटों का अनुमान और इसमें 174 सीटें एंडीय के खाते में जाती दिखाई दे रही है जबकि इंडीय गड़ बंदन को महज 61 सीटें मिलती नजर आ रही है साथ सीटें अन्य के खाते में और अब तक की जितनी सीटों का अनुमान जाहिर किया गया है न्यूज एटीन पर उसमें इंडी गड़ बंदन को जवरदर जटका और एंडी ए जवरदस्त बढ़त के साथ आगे बढ़ती निखाई दे रही है इस सर्वे के मतार्ब आप लोग बताते हैं पर हमारे प्रदेश में 2023 में मोदी जी आये थे वो केके गये थे कि तीन हजार पे भेनों को देंगे एक तीस सो रुपए धान का दाम देंगे सब्ता इससो गयों का देंगे चार सो का गेस सिलेंडर देंगे एक भी पूरानी हुआ आज तक चालू नहीं हुआ यह 23 की है जो इससे पहले 14 में कहा था दो करोड रोजगार रोजगार का मुद्दा तो आपने शायद लिया ही होगा मेरे ख्याल से हो तो बेरोजगारी तो आप बता नहीं सकते आरक्षन का कोटरा देश में पहली बार पहली बार भीयार में बड़ा है इसले जिनको वांकी परस्ट भूमी की जानकारी नहीं है वो ऐसा कह सकते हैं हम विधान सभा में भी नभे परशंट सीटी जीतेंगे लेकिन लोग सभा में हम चालिस की चालिस जीतेंगे In an opinion poll of CNN News 18, they have given two dulceets to NDA in the state of Kerala. How do you see this? I am more optimistic than the number two. I can see very clearly that there is a very strong, huge undercurrent of voters that want NDA MPs. You know that there is a backdrop of how the state economy has been mismanaged और देश के सबसे बड़े ओपिनियन पोल में आप बात उत्तर प्रदेश की करते हैं उत्तर प्रदेश की 80 लोग सबा सीटों में से 77 सीटे एंडिये को मिलती रिखाई दिये रही है इस अनुमान के मताबिक उत्तर प्रदेश में इंडिये को सिर्फ दो सीटे मिलने का अनुमान जताया गया है और ब्यस्पी के खाते में एक सीट जाती रिखाई दे रही है उत्तर प्रदेश डेस का सबसे बड़ा राजी और एंडिये को सबसे बड़ी बात ये है कि 57 प्रतिशत से भी जादा वोट इसमें मिलते निखाई दे रहे हैं इस अनुमान के मताबिक उत्तर प्रदेश में इंडी गडबंधन को मैस 26 प्रतिशत वोट मिलते निखाई दे रहे हैं और एक बड़ी बड़त इस बड़े राज्य में एंडीय बनाते दिखाई दे रही है और ऐसे में जबकि 80 सीटें उत्तर प्रदेश में की असी सीटे हम जीतेंगे और कई प्रदेशों में भारती यंटा पार्टी क्लिन सीव कर रही है जिस तरीके से आपका न्यूज एटीन ओपिनियन पोल भी दरसा रही ति हमने देखा चाहे बिहार कर दो कर दो कर दो कर दो का हमने रहे हम हमने दो ख मुतभिनी टेरा में दो जो असी तर खा और क्लिवर दो एटीनियन खांधी, क檜ले कर दो कर दोक वके से दो दो बित दो झाल झाल